नमस्कार दोस्तों, आज हमारे चैनल AKHAND JYOTI CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक बार फिर आप सभी लोगों के लिए class ten NCERT book geography का part 2 भाग 2 लेकर आए हैं लेकर आए हैं अध्याय 1 का संसाधन एवं विकास। तो आज हम पढ़ेंगे भाग 2। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था संसाधन एवं विकास भाग 1, तो भाग 2 में आज पढ़ेंगे। सबसे पहला हमारा हेडिंग रहेगा भू संसाधन, यानी भू संसाधन के बारे में आज हम देखेंगे। तो भू संसाधन जैसे आप सभी को पता है कि हम क्या करते हैं, हम मानव भूमि पर ही रहते हैं। तो हम भूमि पर रहते हैं, इसीलिए भूमि क्या, भूमि पर ही अनेक आर्थिक क्रियाकलाप करते हैं, यानी जितनी भी क्रियाकलाप होती है हमारी भूमि पर ही होती है। तो भूमि पर होती है, इसलिए भूमि क्या है हमारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधन है। यानी सब यानी लगभग मनुष्य की पंचानवे प्रतिशत आवश्यकताएं, यानी आवश्यकताएं क्या होती हैं, जमीन पर ही यानी भूमि पर ही पूर्ति की जाती हैं। ठीक, तो आप देखेंगे पहला हेडिंग हमारा है भूमि संसाधन। हम भूमि पर रहते हैं और आर्थिक रूप से भी इसका उपयोग करते हैं। मतलब हम भूमि पर क्या करते हैं, रहते हैं और आर्थिक रूप से हम क्या करते हैं, भूमि का प्रयोग करते हैं। इसीलिए भूमि एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है। यानी क्या है, भूमि हमारा प्राकृतिक यानी उपहार में मिला हुआ ये क्या है, हमारा प्राकृतिक संसाधन, यानी प्रकृति ने हमें ये दिया है संसाधन के रूप में। लेकिन ये क्या है, एक सीमित संसाधन है। इसकी क्या है, एक सीमा है, एक सीमा के अंतर ही है। ठीक, यानी ये क्या है, एक सीमित संसाधन है जिस पर पेड़ पौधे, वन जीव, मानव जीवन, कृषि, संचार एवं परिवहन आदि भूमि पर ही आधारित हैं। इसलिए भूमि का उपयोग आदि भूमि पर आधारित है, आधारित है। इसीलिए भूमि का उपयोग बहुत ही सावधानी पूर्वक एवं योजनाबद्ध तरीके से होना चाहिए। मतलब भूमि क्या हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है, या जो कि हमारा भूमि क्या एक सीमित है, सीमित संसाधन है। इसीलिए इसका हमें प्रयोग बहुत ही सोच समझ यानी योजनाबद्ध तरीकों से ही करना चाहिए, नहीं तो अन्यथा एक समय ऐसा आएगा कि भूमि हमारा क्या होगा, धीरे धीरे नष्ट हो जाएगा, जिससे क्या हो जाएंगे, हमारी आर्थिक क्रियाकलाप में बाधा आ जाएगी। ठीक, तो अब देखते हैं हमारा भूमि क्या है, हर जगह एक समान नहीं है।
एक समान जो हमारी भूमि है वो हर जगह एक समान नहीं है। कुछ जगह ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, कुछ जगह ऊंचे पठार हैं, तो कुछ जगह समतल मैदान है। तो इसीलिए हम भारत के भौगोलिक क्षेत्र के बारे में देखेंगे। भारत के भौगोलिक क्षेत्र, जिसमें से भारत का जो भौगोलिक क्षेत्र है, जैसे मान लिया जाए भाग है, जैसे हम फिगर बनाए हैं छोटा सा, इसमें देखेंगे तिरालीस परसेंट जो भारत का क्षेत्र है वो क्या है, समतल यानी मैदान है, जो हमारा कृषि और उद्योग के लिए बना हुआ है। बाकी जो तीस परसेंट एरिया है वो हमारे ऊंचे ऊंचे पर्वत पाए जाते हैं, और जो पर्वत है जो नदियों का, जहाँ से नदियों का उद्गम होता है। बाकी जो सत्ताईस परसेंट हिस्सा है हमारा पठार है, जिसमें महत्वपूर्ण खनिज पदार्थ पाई जाती हैं। ठीक, तो देखेंगे भारत के भौगोलिक क्षेत्र, तो भारत के तिरालीस प्रतिशत भू क्षेत्र मैदान है और जो कृषि और उद्योग के विकास के लिए सहायक है, सहायक है। मतलब पूरे क्षेत्र का, भारत का जो पूरा क्षेत्र है उसमें से तिरालीस परसेंट हिस्सा हमारा क्या है, मैदानी भाग है, यानी मैदान भाग है, जो कृषि कार्य एवं उद्योग के विकास के लिए क्या है, सहायक है। ठीक, अगला अगला नंबर टू, भारत के भूक्षेत्र का तीस परसेंट भाग पर पर्वत है जो नदियों के प्रवाह को सुनिश्चित करते हैं। यानी जो भारत के भूक्षेत्र का तीस परसेंट हिस्सा है उस पर पर्वत पाए जाते हैं, जो पर्वत नदियों के प्रवाह को सुनिश्चित करती हैं। यानी जितनी भी नदियों का हमारे मान लीजिए हिमालयी नदियां हैं, जैसे गंगा है, ब्रह्मपुत्र है, इन नदियों का उद्गम हिमालय पर्वत से होता है, यानी पर्वतीय क्षेत्रों से इनका उद्गम होता है। यानी अक्सर नदियों का उद्गम पर्वतों यानी पर्वतीय क्षेत्रों से ही होता है। ठीक, तो भारत के तीस परसेंट भाग पर पर्वत है जो नदियों के प्रवाह के लिए प्रवाह को सुनिश्चित कर, मतलब भारत के भूक्षेत्र का सत्ताईस प्रतिशत भाग पर पठार का विस्तार है, जो खनिजों और जीवाश्म ईंधनों को सुनिश्चित करता है। मतलब जो सत्ताईस परसेंट का ही सत्ताईस परसेंट हिस्सा है उसमें पठार पाए जाते हैं। उसी पठारों में खनिज और जीवाश्म ईंधन, पेट्रोलियम जैसे पदार्थ पाए जाते हैं, यानी सुनिश्चित करता है। जैसे कि हम फिगर दिखा रहे हैं, इसमें से मान लीजिए हमारा ये सौ प्रतिशत है, पृथ्वी का, भारत का जो भौगोलिक क्षेत्र है ये सौ प्रतिशत है। ठीक, इसमें से जो तिरालीस परसेंट क्षेत्र है क्या है, मैदान है, जो क्या करता है हमारे कृषि और उद्योग के लिए सहायता करता है, यानी सहायक है। ठीक, जो बचा हुआ क्षेत्र तीस प्रतिशत है वो क्या है? पर्वत है, जो नदियों के प्रवाह को सुनिश्चित करता है। और जो बचा हुआ सत्ताईस प्रतिशत भाग है, जो पठार है, जो खनिजों और जीवाश्म ईंधनों ईंधनों का सुनिश्चित करता है। यानी जो 27 परसेंट भारत के भौगोलिक क्षेत्र का हिस्सा है, वो क्या करता है? पठार है, जो क्या करता है? हमारे खनिज और जीवाश्म ईंधनों को सुनिश्चित करता है। ठीक, हम देखेंगे भूमि उपयोग। सबसे पहले देखेंगे भूमि उपयोग। भूमि का उपयोग निम्नलिखित उद्देश्यों से किया जाता है। पहला है वन, दूसरा है बंजर कृषि आयोग भूमि। मतलब पहला है, पहला जो भाग है हमारा भूमि का भाग, हम भूमि को कुछ हिस्सा वन यानी जंगलों के लिए प्रयोग करते हैं। ठीक, अगला है दूसरा बंजर तथा कृषि आयोग भूमि, यानी जो भूमि जो कृषि के उपयोग नहीं आते हैं वो भूमि है जो बंजर भूमि है, जो किसी काम नहीं आता है। ठीक, अगला है तीसरा नंबर गैर कृषि भूमि जो सड़क निर्माण, इमारतें, उद्योग आदि के लिए प्रयोग की जाती है। जो हमारा गैर कृषि, कृषि के अतिरिक्त जो भाग है, कृषि कृषि के अलावा कुछ हिस्सा हम भूमि का सड़क निर्माण, जैसे आप लोग देखे होंगे सड़क यानी भूमि पर ही तो सड़क बनता है, तो इसलिए कुछ हिस्सा सड़क निर्माण के लिए देखते हैं ऊंचे ऊंचे बिल्डिंगें बने होते हैं, वो भी क्या है, भूमि पर ही बने हैं, उसमें भी क्या हम भूमि का उपयोग करते हैं, इसीलिए उसमें से कुछ हिस्सा हम इमारत के लिए, उद्योग आदि के लिए प्रयोग करते हैं। ये क्या है, गैर कृषि है, यानी कृषि के अतिरिक्त जो भूमि का उपयोग कर रहे हैं हम। अगला है उपवन, उपवन या वृक्ष फसलों के लिए भूमि का प्रयोग, यानी जो ये है हम उपवन मतलब बागीचों यानी उद्यानों के लिए, यानी वृक्ष फसलों यानी जो फसल उगा यानी फल, फल की कृषि के लिए, फल की कृषि के लिए बागवान लगाते हैं, पार्क के लिए आदि के लिए भी हम भूमि का उपयोग करते हैं। अगला है अस्थाई चारागाह या अन्य गोचर भूमि, यानी अस्थाई चारागाह, मान लीजिए कुछ हिस्सा हम भूमि का यानी पशुओं को चराने के लिए प्रयोग करते हैं, उसे हम चरागाह भूमि यानी अस्थाई रूप से बना दिया जाता है चरागाह, उसमें हम पशुओं को चराते हैं। ठीक, अगला है कृषि योग्य बंजर भूमि, यानी कृषि योग्य भूमि, कृषि योग्य बंजर भूमि जहाँ जहाँ पाँच से अधिक वर्षों तक कृषि नहीं किया गया, यानी ऐसी भूमि का ऐसा हिस्सा जहाँ हम केवल पाँच वर्ष कृषि किए, उसके बाद वो भूमि क्या है, खाली पड़ा हुआ है, ठीक, उसे क्या कहेंगे, कृषि योग्य बंजर भूमि। यानी कृषि तो पाँच, जहाँ पाँच वर्ष हमने कृषि किया और पाँच वर्षों से वो क्या है, खाली है, ठीक, यानी कृषि योग्य बंजर भूमि जहाँ पाँच से अधिक वर्षों तक कृषि नहीं किया गया हो, यानी ऐसी भूमि जहाँ केवल हम पाँच वर्ष ही कृषि किए हो, उससे अधिक कृषि न किए हो, वो कहलाता है कृषि योग्य बंजर भूमि। ठीक, अगला है प्रतिभूमि। अब प्रतिभूमि होता है, एक होता है पुरातन प्रति और दूसरे पहला होता है मान लीजिए वर्तमान प्रति, दूसरा होता है पुरातन प्रति। प्रति जैसे प्रति होता है खाली छोड़ देते हैं, मान लीजिए खेत कृषि कर रहे हैं, किसी कारणवश हम एक साल कृषि न करें, वो क्या हमारे वर्तमान प्रतिभूमि में आता है। प्रति मतलब खाली छोड़ देना, हम कृषि नहीं करते हैं उस बारे में। जैसे प्रतिभूमि, वर्तमान प्रतिभूमि जहाँ एक साल से खेती न की गई हो, उसे हम वर्तमान प्रतिभूमि कहते हैं। जैसे मान लीजिए हम कृषि कर रहे हैं और उसको एक वर्ष के लिए खाली छोड़ देते हैं, कोई फसल उसमें नहीं बोते हैं, उसको हम कहते हैं वर्तमान प्रतिभूमि। मतलब साल भर के लिए छोड़ देंगे, फिर अगले साल हम उसका प्रयोग कर सकते हैं। ठीक, हमारा पुरातन प्रति यानी पुरातन प्रति, पुरातन प्रति यानी ऐसी भूमि जहां एक से पाँच वर्ष कृषि कार्य नहीं किया गया हो, यानी ऐसी भूमि जहां एक से पाँच वर्ष कृषि न की गई होती है, उसको हम पुराता पुरातन प्रति कहते हैं। यानी ऐसी भूमि भूमि का ऐसा हिस्सा जहां हम एक से पाँच वर्ष में कृषि न की गई हो, उसे हम पुरातन प्रति कहते हैं। हमारा शुद्ध निवल, निवल बोया गया क्षेत्र, यानी शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र, यानी ऐसा क्षेत्र, यानी भूमि का ऐसा क्षेत्र जो एक वर्ष में एक से या इससे अधिक बार वहाँ कृषि की गई हो। जैसे मान लीजिए एक वर्ष होता है, एक वर्ष में हम दो फसलें उगा लेते हैं, एक खरीफ की फसल, एक रबी की फसल, तो क्या हो गई, एक वर्ष में एक से अधिक कृषि हो गई, उसी में जायद भी फसल उगा लेते हैं। यानी एक वर्ष में हम क्या दो या एक या एक से अधिक फसल बो लेते हैं, उसी को कहते हैं शुद्ध निवल, यानी बोया गया क्षेत्र कहते हैं।
यानी शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र जहां एक वर्ष में एक या इससे अधिक बार कृषि किया गया हो, उसे हम शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र या खेती कहते हैं या कृषि कहते हैं। ठीक है, भूमि निम्नीकरण, भूमि निम्नीकरण यानी भूमि की उपजाऊ शक्ति यानी पैदावार में कमी। निम्नीकरण मतलब पैदावार में कमी, जिसका अर्थ होता है उसके उपजाऊपन में, यानी जो उपजाऊपन है उसकी, उसके उपजाऊपन में कमी आ जाती है। तो ये कमी किस कारण से आती है? हम क्या करते हैं, अधिक सिंचाई है, वनों की लगातार कटाई है, अति पशुचारण है, खनन है, औद्योगिक धूले हैं। इस कारण हम देखते हैं धीरे धीरे क्या होती है, जो फसल हमारा उत्पादन मान लीजिए जहाँ हमें दस टन कर रहे थे, मान लीजिए <coughs> एक हेक्टेयर भूमि हमारे पास, एक हेक्टेयर भूमि में हम दस टन गेहूं उत्पादन कर रहे हैं, लेकिन खनन कर दिए, आधे हेक्टेयर में खनन कर दिए, खनन कार्य हो गया, जिससे हमारा क्या हो गया, अब कृषि करेंगे तो मान लीजिए हमारा दस टन हो रहा था गेहूं, अब क्या होगा, पाँच टन होगा, क्योंकि आधी भूमि हमारी क्या हो गई, खनन कार्य में चली गई। तो क्या है, गड़े बड़े बड़े खाइयाँ हो जाएंगी, वो भी खुला रहेगा तो उसमें कुछ होगा नहीं, तो इसीलिए वो क्या, हमारी जो उत्पादन है वो क्या हो गई, आधी हो गई। उससे क्या हुआ, हमारा भूमि का निम्नीकरण हो गया, उसी को कहते हैं भूमि निम्नीकरण। तो देखेंगे हेडिंग देखेंगे भूमि निम्नीकरण, निम्नीकरण। भूमि निम्नीकरण का अर्थ है भूमि के उपजाऊपन में कमी, यानी जो भूमि निम्नीकरण है उसका अर्थ ही होता है कि भूमि की उपजाऊपन में कमी, अर्थात भूमि की उर्वरता, उर्वरता शक्ति कम हो जाती है, जिससे कुल उत्पादन घट जाता है। इस समय भारत में तेरह हेक्टेयर, तेरह करोड़ हेक्टेयर है, मतलब तेरह करोड़ हेक्टेयर भूमि निम्नीकृत है, जिससे अट्ठाईस प्रतिशत भूमि, भूमि वन, छप्पन प्रतिशत जल और दस प्रतिशत वायु तथा छः प्रतिशत क्षेत्र लवणीय व क्षारीय निक्षेपों से प्रभावित, यानी प्रभावित है। जो हमारा एरिया है, क्षेत्र है, यानी तेरह हेक्टेयर भूमि हमारा क्या है, निम्नीकृत है, जिसमें से 28 प्रतिशत भूमि हमारा वन के कारण निम्नीकृत हुआ है और छप्पन प्रतिशत मतलब आधा भूमि हमारा, आधा से अधिक भूमि हमारा क्या है, जल से निम्नीकृत हुआ है और 10 प्रतिशत वायु द्वारा और 6 प्रतिशत क्षेत्र लवण व क्षारीय निक्षेपों से हुआ है। मतलब वनों की लगातार कटाई करने से क्या होती है, मृदाएं कट जाती हैं, यानी जो ऊपरी परत पे हमारी जो उपजाऊ मिट्टियां होती हैं वो कट जाती हैं और बाढ़ आने पर वो कट कर बह जाती हैं, जिससे क्या होता है, <clears throat> भूमि की उत्पादन क्षमता कम हो जाती है। इसलिए हम क्या हो जाता है, भूमि का निम्नीकरण होता है। इसीलिए वायु वायु से भी भूमि का निम्नीकरण होता है। जैसे तेज हवाएं चलती हैं तो क्या करती है, <clears throat> मृदा के कणों को अपने साथ बहा ले जाती हैं, जिससे क्या होता है, जो ऊपर की जो उपजाऊ मृदा होती है वो बह जाती है, जिससे भी क्या होते हैं, उसमें उत्पादन में कमी हो जाती है। वो भी क्या है, भूमि निम्नीकरण के कारण है। उसी तरह जल है, जल है, ठीक, जल से भी नदियों में बाढ़ आ जाती है और बाढ़ आने से जो उपजाऊ मिट्टी होती है अपने साथ बहा ले जाती है, जिससे भूमि निम्नीकरण होता है। उसी तरह लवणी व क्षारीय पदार्थ हैं, ये भी क्या करते हैं, <clears throat> भूमि निम्नीकरण में कारक सहायक हैं। जैसे दूषित जल को हम भूमि पर ही बिना उपचार के छोड़ देते हैं, जिससे क्या होता है, भूमि पर लवणों और क्षारीय तक क्षारीय पदार्थों की मान, निक्षेपों का मान बढ़ जाता है, जिससे भूमि हमारी क्या हो जाती है, ऊसर हो जाती है। ठीक, तो भूमि निम्नीकरण के कारण, तो भूमि निम्नीकरण के कारण है, पहला है वनों की कटाई, यानी वनों की कटाई, वनों की कटाई करने से भी क्या होती है, भूमि निम्नीकरण होता है। जैसे वन कट जाते हैं तो मृदा क्या होती है, बह जाती है। ठीक, अति पशुचारण, अति पशुचारण से भी <clears throat> अति पशुचारण से भी फसलों के उत्पादन में कमी आता है, उससे भी क्या होती है, <clears throat> भूमि का निम्नीकरण होता है। अगला है तीसरा नंबर, खनन और उत्खनन। खनन करने से भी भूमि का निम्नीकरण होता है। अगला अधिक सिंचाई, अधिक सिंचाई से भी भूमि का निम्नीकरण होता है। लोग उत्पादन बढ़ाने से बढ़ाने के चक्कर में बहुत अधिक सिंचाई कर देते हैं, जिससे क्या होता है, खेतों में जल आवश्यकता से अधिक बढ़ बढ़ जाती है, पीली पड़ जाती है, यानी जो फसल होती है पीली पड़कर सूख जाती है, ठीक, या जो धीरे धीरे बड़ी पदार्थ होते हैं रिस रिस कर ऊपर आ जाते हैं, तो उससे भी क्या होता है, फसल के उत्पादन में कमी आ जाती है। ये भी क्या है, एक भूमि निम्नीकरण के कारण है। औद्योगिक धूल, ये भी क्या है, भूमि निम्नीकरण के कारण है। जैसे औद्योगिक यानी फैक्ट्रियों से निकला हुआ धुआं, जिसमें महीन छोटे छोटे धूल के कण होते हैं, जब ये हमारे कृषि मैदान क्षेत्र में पड़ते हैं यानी मृदा पे पड़ते हैं, तो मृदा कणों में रिक्त स्थान होता है, यानी गैप होता है, कुछ न थोड़ा न थोड़ा बहुत कुछ न कुछ गैप होता है, उसी गैप में महीन कण जाकर बैठ जाते हैं, जिससे क्या होता है, उनकी जो गैप होती है वो भर जाते हैं, इससे का, जिसके कारण जल का फिल्ट्रेशन नहीं हो पाता है, यानी अवशोषण नहीं हो पाता है, इसलिए <clears throat> इनफिल्ट्रेशन रुक जाता है, जिससे फसलें अच्छी नहीं हो पाती हैं। भूमि निम्नीकरण संरक्षण के उपाय यानी बचाव। अब मान लीजिए समस्या तो है, अब इसको बचा कैसे जा सकता है, ठीक, समस्या मान लीजिए है तीसरा संरक्षण के उपाय, तो हमारा भूमि संरक्षण नियम का उपाय है, पहला उपाय है वनारोपण तथा वनों की कटाई पर रोक लगा लगाकर, यानी हम क्या करें, जो वनों की कटाई लगातार हो रहा है नियंत्रण कर ले, यानी रोक लगा दे, कानूनी तौर पर रोक लगा दे, तो उससे क्या होगी, वनों की कटाई रुक जाएगी। जब वनों की कटाई रुक जाएगी तो मृदा की कटाई नहीं होगी, पर्यावरण शुद्ध रहेगा, समय समय से वर्षा होगी, जिससे हमारी फसलें उत्पादन क्षमता बढ़ जाएंगी लगाकर, ठीक। अति पशुचारण पर नियंत्रण करके, यानी जो अति पशुचारण हो रहा है उस पर नियंत्रण करें, उसके लिए अलग चरागाह बनाया जाए। जब अलग चरागाह हो जाएंगे तो घूम वो खुला फसलों पर फसलों पर उनका प्रभाव नहीं पड़ेगा, जिससे हमारी फसल सुरक्षित रहेंगी, ठीक, यानी अति पशुचारण पर नियंत्रण करके, ठीक। अगला है खनन कार्यों पर रोक लगाकर, जो खनन कार्य हो रहा है उस पर क्या करें, हम रोक लगा दें, ठीक। अगला है औद्योगिक प्रदूषित जल न फेंकना। जो औद्योगिक प्रदूषित जल हम सीधा <coughs> मृदा क्षेत्र में यानी भूमि पर छोड़ देते हैं, उसको हम भूमि पर नहीं छोड़ना। मान लीजिए उसको हम क्या करें, उपचार करके ही भूमि पर छोड़ें। जैसे उनमें कुछ घुले क्षारीय पदार्थ होते हैं, लवणीय और क्षारीय पदार्थ होते हैं, जिनका हम सीवर उपचार द्वारा, सीवर उपचार करके उनको हम अलग कर सकते हैं। अलग करके जब जल जाएगा तो उससे हमारा फसल पर प्रभाव नहीं पड़ेगा, भूमि पर प्रभाव नहीं पड़ेगा, जिससे हमारी भूमि निम्नीकरण से बची जा सकती है। हमारा मृदा संसाधन, ठीक, मृदा संसाधन अथवा मृदा सबसे महत्वपूर्ण नवीकरणीय योग्य प्राकृतिक संसाधन है। जो हमारा मृदा संसाधन है, जो क्या है, एक प्राकृतिक संसाधन है, नवीकरणीय संसाधन, जिसका हम बार बार प्रयोग कर सकते हैं, यानी करते हैं। वो क्या है, मृदा हमारी नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। ठीक, जिसका निर्माण होता है, जिसका निर्माण जैव अजैव, जैव अजैव पदार्थों के संयोग से होता है। यानी जो मृदा का निर्माण है वो जैव अजैव कार्बनिक पदार्थों, चट्टानों के टूट फूट या लाखों वर्षों अपक्षय क्रिया के द्वारा होता है मृदा का निर्माण। ठीक, यानी जो मृदा का निर्माण है, मृदा का निर्माण जो होता है बहुत लंबे समय प्रक्रिया के बाद हमारी मृदा का निर्माण होता है। और मृदा का निर्माण के साथ साथ इसकी अपक्षय यानी अपरदन अपक्षय की क्रिया भी साथ साथ होता रहता है। ठीक, तो यानी हम देखेंगे मृदा संसाधन हेडिंग है, मिट्टी अथवा मृदा सबसे महत्वपूर्ण नवीकरणीय योग्य प्राकृतिक संसाधन है, जिसका निर्माण जैव तथा अजैव पदार्थों के संयोग से होता है। ठीक, अब हम पढ़ेंगे मृदा निर्माण के प्रमुख कारण हैं, कौन कौन से कारण से मृदा का निर्माण होता है। जैसे भू आकृतियाँ, भू आकृतियाँ हैं, जैसे <clears throat> पर्वत, पठार हैं, नदियाँ हैं, ये सब क्या है, मृदा निर्माण में सहायक हैं। मृदा निर्माण में सहायक हैं। जैसे पर्वतों के टूट फूट से मृदा बनती है, उसी प्रकार नदियों के द्वारा <clears throat> अपने जल द्वारा काट छाट कर लाई गई पर्वतों के छोटे छोटे महीन अवसादों से मृदा का निर्माण होता है। ठीक, अब है जलवायु। अगला हेडिंग है जलवायु। जलवायु परिवर्तन से भी मृदा का निर्माण होता है। शैल है, शैल के टूट फूट से भी मृदा का निर्माण होता है।
तापमान है, तापमान से भी मृदा का निर्माण होता है और पवन, पवन द्वारा भी मृदा से निर्माण होता है। यानी इन सबके आधार पर ही मृदाओं को वर्गीकृत किया जाता है और उन्हीं अनुसार हम मृदाओं को अलग-अलग नामों से जानते भी हैं। जैसे जल से यानी नदियों के द्वारा, नदियों के द्वारा बहाकर लाई गई मृदा को जैसे जलोढ़ मृदा कहते हैं, उसी प्रकार यानी पवन द्वारा बहाकर लाई गई मृदा को पवन मृदा कहते हैं। ठीक उसी प्रकार तापमान के परिवर्तन के कारण लेटराइट मृदा का निर्माण होता है। तो इसलिए जो भौगोलिक स्थितियां हैं उनके कारण भी हमारी मृदाओं का निर्माण होता है। उसी के आधार पर हम मृदाओं का वर्गीकरण करते हैं। तो मृदा का वर्गीकरण हम हमारी भारतीय मृदा परिषद हो यानी भारतीय मृदा परिषद या भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा मृदाओं को वर्गीकृत किया गया है। जो मृदा का क्लासिफिकेशन है, जो मृदा का क्लासिफिकेशन है यानी सॉइल क्लासिफिकेशन है हमारा, वो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा वर्गीकृत किया गया है। ठीक, तो मृदा का वर्गीकरण भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और कृषि भारतीय मृदा संस्थान के अनुसार भारत में कुल आठ प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं। पहला है जलोढ़ मृदा, पहला है जलोढ़ मृदा, दूसरा है काली मृदा, तीसरा है लाल मृदा, चौथा है लेटेराइट मृदा, लेटेराइट होता है, ठीक, लेटेराइट मृदा, पांचवा है मरुस्थली मृदा, छठा है पर्वतीय मृदा, सातवां है पीट मृदा या दलदली मृदा कहते हैं, पीट मृदा या दलदली मृदा, आठवां हमारा है क्षारीय मृदा, आठवां हमारा है क्षारीय मृदा। ठीक, तो इन सब मृदाओं को हम क्रम से बारी-बारी देखेंगे और सबको हम पढ़ेंगे। ठीक, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे जलोढ़ मृदा के बारे में। जलोढ़ मृदा का निर्माण है नदियों के द्वारा बहाकर लाई गई अवसादों के निक्षेपों से होता है, उसे हम जलोढ़ मृदा कहते हैं। ठीक, यानी जलोढ़ मृदा, इस मृदा का निर्माण नदियों द्वारा बहाकर लाई गई अवसादों से होता है। जो हमारा जलोढ़ मृदा है, एकदम सिंपल भाषा में आप लोग पढ़ेंगे कि जलोढ़ मृदा का निर्माण नदियों के द्वारा अपने साथ बहाकर लाई गई अवसादों से होता है। ठीक, रटने वाली कोई बात नहीं, एकदम सिंपल भाषा में पढ़िए। यह मृदा संपूर्ण उत्तरी मैदान में फैला हुआ है। जो ये मृदा का क्षेत्र है यानी संपूर्ण उत्तरी भागों में फैला हुआ है और पूर्वी तटीय मैदानों में भी इसका विस्तार पाया जाता है। ठीक, जो पूर्वी जो क्षेत्र है यानी तटीय क्षेत्र है, जो एकदम समुद्र से लगे हुए क्षेत्र है, वहां पर भी जलोढ़ मृदा पाया जाता है। ठीक, तो यह संपूर्ण उत्तरी मैदान में फैला हुआ है। जलोढ़ मृदा में रेत, सिल्ट और मृत्तिका के कण विभिन्न अनुपात में पाए जाते हैं। यानी जलोढ़ मृदा में जो रेत के कण, सिल्ट के कण और मृत्तिका, मृत्तिका मतलब क्ले, चिकनी मिट्टी, मृत्तिका मतलब चिकनी मिट्टी या क्ले कहते हैं, उनके कण विभिन्न अनुपातों में मिले रहते हैं। ठीक, सामान्यतः सामान्यतः इस इसी मिट्टी में पोटास की मात्रा अधिक होती है। यानी सामान्यतः इस मिट्टी में पोटास की मात्रा अधिक होती है तथा जीवाश्म भी पाए जाते हैं। ठीक, जलोढ़ मृदा बहुत उपजाऊ होती है। ये मृदा क्या होती है? कृषि के कार्य के लिए बहुत ही उपयोगी और उपजाऊ होती है। इस मृदा की नमी धारण क्षमता बहुत अच्छी होती है। यानी इसकी नमी धारण जो क्षमता होती है अच्छी होती है। यह मृदा गन्ना, चावल, गेहूं, दलहन आदि फसलों के लिए उपयुक्त होती है। ये जो मृदा होती है हमारा, गन्ना फसल के लिए, चावल के लिए, गेहूं के लिए, दलहन के लिए आदि फसलों के लिए उपयोगी होती है। ठीक, इस मृदा का विस्तार उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, बिहार, गुजरात गुजरात आदि राज्यों में फैला हुआ है। इस मृदा को आयु के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। यानी आयु के आधार पर इस मृदा को आयु यानी उम्र के आधार पर दो भागों में बांट दिया गया है। पहले को खादर, दूसरे को बांगर कहते हैं। ठीक, मान लीजिए यह नदी है, ये नदी है, जल आ रहा है, जल का प्रवाह हो रहा है तो मान लीजिए बाढ़ आया, यहाँ तक जल भर गया, यहाँ तक दोनों तरफ जल भर गया, ठीक। जो बाढ़ यहाँ मान लीजिए जल नहीं आ पाया, यहाँ से यहाँ जल नहीं आ पाया, यहाँ से क्या हुआ, यहाँ जल आ गया। इसी क्षेत्र को कहते हैं जहाँ वह बाढ़ का जल पहुंच जाता है, जहाँ पर बाढ़ का जल पहुंच जाता है यानी पहुंचता है, उसे खादर कहते हैं। जिस क्षेत्र में नहीं पहुंच पाता है उसको बांगर कहते हैं, उसको बांगर कहते हैं। मान लीजिए यहाँ तक बाढ़ का जल आया और यहाँ तक नहीं आया तो यहाँ तक के क्षेत्र को हम क्या कहेंगे, खादर कहेंगे, यानी खादर, खादर कहेंगे। और इस क्षेत्र को हम यहाँ से लेकर यहाँ तक बांगर कहेंगे, बांगर कहेंगे, ठीक। तो उसकी आय के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। खादर मृदा, नई जलोढ़ मृदा को खादर कहा जाता है, यानी जो नई जलोढ़ मृदा जो नदी के साथ आई हो बहकर और भी अपने साथ मैदानों पर बिछा दी, उसी को खादर कहते हैं। नई जलोढ़ मृदा को ही खादर कहा जाता है। इसकी उपजाऊ क्षमता अधिक होती है, यानी बांगर से खादर की क्षमता अधिक होती है, ठीक। बांगर मृदा, पुरानी जलोढ़ मृदा को बांगर कहा जाता है, यानी जो पुरानी जलोढ़ मृदा है उसको बांगर कहा जाता है और इसकी उपजाऊ क्षमता खादर मृदा से कम होती है, खादर मृदा से बांगर मृदा की क्षमता कम होती है। अगला हेडिंग हमारा काली मृदा। <coughs> काली मृदा, जैसे कि आप लोग जानते हैं इसका नाम, इस मृदा का रंग काला होता है, इसी कारण इस मृदा को, मृदा का नाम काली मृदा कहा जाता है, यानी इसका रंग ही काला होता है, इस मिट्टी का रंग काला होने के कारण ही इसे काली मृदा कहा जाता है। इस मृदा का रंग काला होता है, इसी कारण इसे काली मृदा कहा जाता है। इस मृदा को रेंगूर मृदा भी कहा जाता है, यानी इस मिट्टी का एक और नाम होता है रेंगूर मिट्टी, रेंगूर मिट्टी या रेंगूर मृदा कहते हैं। इस मृदा का निर्माण ज्वालामुखी प्रक्रिया से निकलने वाले लावा से होता है और काली मृदा कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त समझी जाती है और इसी कारण इसे कपास मृदा के नाम से ही, नाम से भी हम जानते हैं, यानी इसको ब्लैक सोयल, यानी ब्लैक सोयल को हम कपास मृदा भी कहते हैं, यानी ब्लैक कॉटन मृदा भी कहते हैं। ठीक, इस मृदा जो होता है जब ज्वालामुखी उद्गार होता है, जब ज्वालामुखी का उद्गार होता है, जब ज्वालामुखी का उद्गार होता है तो उससे क्या होता है, धीरे धीरे लावा निकलते हैं। लावा जब निकलते हैं, जब भूमि सतह पर आते हैं तो धीरे धीरे ठंडा हो जाते हैं। जब ठंडा होने के बाद <clears throat> जब उससे जो मृदा बनती है उसको हम काली मृदा कहते हैं। ठीक, इसको कपास मृदा के नाम से भी जाना जाता है। इस मृदा में मृत्तिका यानी क्ले की मात्रा सर्वाधिक होती है। क्ले मतलब चिकनी मिट्टी, क्ले का मतलब होता है चिकनी मिट्टी, यानी चिकनी मिट्टी बहुत महीन कर, बहुत महीन कर, लगभग zero point zero zero two micron, यानी zero point zero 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 two micron के कण होते हैं, यानी बहुत छोटे कण होते हैं। ठीक, काली मृदा की नमी धारण क्षमता बहुत अधिक होती है। ठीक, इस मृदा का जो नमी धारण क्षमता है बहुत अधिक होती है। काली मृदा में कार्बनिक तत्वों की मात्रा अधिक होती है। यह मृदा जल के संपर्क में आने पर फूल जाती है तथा शुष्क होने पर यानी सूखने पर सिकुड़ जाती है, जिससे मिट्टी में गहरी दरारें पड़ जाती हैं। यानी क्या होता है, जैसे ही पानी के संपर्क में आता है उसे क्या होती है, फूल जाती है, यानी उसके बाद यानी गीली यानी चिपचिपी हो जाती है, फूल जाती है और चिपचिपी हो जाती है। ठीक, और जैसे सूखता है यानी शुष्क होता है, सूखता है तो इससे वो क्या होती है, सिकुड़ जाती है, और सिकुड़ने के कारण क्या होती है, <clears throat> मृदा में बड़े बड़े दरारें आ जाती हैं और बड़े बड़े दरारें आ जाती हैं। ठीक, और इसी दरारों के कारण इनकी जुताई नहीं करनी पड़ती है। ठीक, और इनकी जो जुताई भी मानसून आने से पहले ही कर ली जाती है। क्यों कर ली जाती है? क्योंकि ये क्या होते हैं, इसमें मृत्तिका के कण बहुत अधिक पाए जाते हैं। जो मृत्तिका के कण होते हैं बहुत ही मृत्तिका चिपचिपी होती है। ठीक, चिकनी मिट्टी बहुत ही चिपचिपी होती है, इसीलिए मौसम आने से पहले यानी बार पहली बारिश होने से पहले इसकी जुताई कर लेते हैं, नहीं तो बारिश हो जाती है तो जुताई करने में हमें दिक्कत होती है। इसका विस्तार महाराष्ट्र, गुजरात, मालवा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के पठारी भागों पर पाई जाती है। ठीक, और यह मृदा कपास के खेती के लिए बहुत ही उपयोगी। हमारा लाल मृदा यानी लाल मृदा, तो जाहिर सी बात है जब इस मृदा का लाल नाम है तो मृदा कैसी होती होगी? मृदे का रंग लाल होता होगा, मिट्टी का रंग लाल होती होगी। और ये लाल रंग होता किस कारण से है? तो ये मृदा का रंग लाल लोहे के अंश, यानी इसमें लोहे के अंश पाए जाते हैं, यानी लौह ऑक्साइड पाए जाते हैं। उसी लौह ऑक्साइड के कारण ही इसमें लाल रंग आ जाता है। इस लाल मृदा, लाल मृदा को पीली मृदा भी के नाम से भी जाना जाता है। लाल मृदा का लाल रंग लौह धातु या आयरन ऑक्साइड के कारण होता है। जो लाल रंग होता है ये लाल रंग आयरन ऑक्साइड या लौह धातु के कारण होता है। इसे पीली मृदा के मृदा भी कहा जाता है। इसको, इसका एक नाम और है, पीली मृदा भी कहा जाता है। यह पानी के संपर्क में आने पर आने से पीली दिखाई देती है, पीली दिखाई देती है। इस मृदा का निर्माण आग्नेय और रूपांतरित चट्टानों पर कम वर्षा के कारण होता है, यानी आग्नेय चट्टान और रूपांतरित चट्टानों रूपांतरित चट्टानों पर कम वर्षा के कारण होता है। लाल मृदा का विस्तार क्षेत्र उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, झारखंड आदि राज्यों में पाया जाता है। लेटराइट मृदा, जैसे कि आप लोग जानते हैं, रेटलाई लेटेराइट मृदा, यानी ये क्या है, एक ग्रीक ग्रीक भाषा का एक लेटर शब्द का एक नाम है। ठीक, लेटेराइट मृदा ग्रीक भाषा शब्द के शब्द लेटर से लिया गया है, जिसका शब्दार्थिक अर्थ ईंट से है, जिसका शब्दार्थिक अर्थ ईंट से लिया गया है। ठीक, जैसे ये मृदा ईंट की तरह लाल होती है, जैसे ईंट का रंग होता है उसी तरह इस मृदा का रंग भी होता है, इसीलिए इसका शब्दार्थिक अर्थ ईंट होता है। यह मृदा ईंट जैसी लाल दिखाई देती है। इस मृदा का निर्माण उष्णकटिबंधीय तथा भारी वर्षा के कारण होता है, यानी जहाँ पर मौसम उष्णकटिबंधीय होता है और भारी वर्षा होती है, यानी लगातार कुछ समय लगातार वर्षा हो गई, कुछ तो भारी वर्षा लगातार कुछ महीनों हो गई, या कुछ समय लगातार उष्ण यानी उष्णकटिबंधीय मौसम बना हुआ है, शुष्क मौसम बना है, उस कारण से इस मृदा का निर्माण होता है।
यह मिट्टी या मृदा कहवा एवं काजू उत्पादन के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। यानी ये जो मृदा होती है काजू और कहवा यानी काफी कृषि के लिए बहुत ही उपयोगी होती है। और इस मिट्टी यानी मृदा का विस्तार क्षेत्र दक्षिण राज्यों दक्षिण राज्यों में पाया जाता है, जैसे केरल, तमिलनाडु, उड़ीसा, असम राज्यों में पाया जाता है। मरुस्थली मृदा, मरुस्थली मृदा जैसा कि आपको नाम से ही पता है, मरुस्थली मृदा यानी क्या होंगी, ये मरु स्थानों यानी शुष्क स्थानों पर पाई जाती है जहाँ पर वर्षा नहीं होता है। ठीक, मरुस्थली मृदा कम वर्षा यानी मरुस्थली मृदा कम वर्षा शुष्क क्षेत्रों वाले भागों में पाई जाती है और मरुस्थली मृदा में रेत के मोटे कण पाए जाते हैं। मतलब जो मरुस्थल का क्षेत्र होता है उन क्षेत्रों में जो मृदाएं पाई जाती है उसको मरुस्थली मृदा कहते हैं। और इस मृदा में बालू के कण यानी सिलिका के कण अधिक पाए जाते हैं, यानी बड़े बड़े कण होते हैं। ठीक, बड़े बड़े कण होते हैं, कण पाए जाते हैं। इस मृदा का रंग लाल व भूरा होता है। इस मृदा में लवण की मात्रा सर्वाधिक होती है। ठीक, जैसे माना जाता है कि कुछ लोग बताते हैं कि राजस्थान में रेतीली भागों में यानी मरुस्थल में वहाँ पर वाष्पीकृत यानी रेत से वाष्पीकृत करके, मृदा से वाष्पीकृत करके नमक का निर्माण किया जाता है, इसलिए वहाँ पर लवण पदार्थ अधिक पाए जाते हैं। ठीक, इस मृदा में जीवाश्म की मात्रा बहुत कम पाई जाती है। यह मृदा उच्च तापमान में अधिक वाष्पन उत्पन्न करता है, इसी कारण इसमें नमी धारण करने की क्षमता कम होती है, यानी नमी की मात्रा बहुत कम होता है। उचित सिंचाई व्यवस्था करके कृषि कार्य किया जा सकता है। इसका विस्तार क्षेत्र राजस्थान, गुजरात, पंजाब राज्यों में पाया जाता है। ठीक, अगला है वन मृदा या पर्वतीय मृदा। वन मृदा होता है उसी को कहते हैं पर्वतीय मृदा या पर्वतीय मृदा को ही वन मृदा कहते हैं। ठीक, कहने का मतलब है जो वन मृदा है उसी का नाम कहीं कहीं आपको पर्वतीय मृदा के नाम पर नाम भी मिलेगा, यानी वन मृदा को कहीं कहीं पर्वतीय मृदा भी कहा जाता है। यह मृदा पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है। जो वन मृदाएं हमारी है, ये मृदाएं कहाँ पाई जाती है? पहाड़ी क्षेत्रों में, जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश का क्षेत्र है, इन्हीं क्षेत्रों में पाए जाते हैं।
यह मृदा जीवाश्म रहित होती है। यह मृदाएं नदी घाटियों में सिल्टदार कणों वाली होती हैं। जब नदी घाटी है यानी निचले भागों में, यानी पर्वत के निचली भागों में, यानी ढलान में जो मृदा के कण होते हैं छोटे होते हैं, और जैसे जैसे हम ढलान से ऊपर बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे मृदा के कण मोटे होते जाते हैं, यानी बढ़ते जाते हैं। यानी ढलानों के ऊपरी सिरों पर मोटे कण वाले मृदा होती है। यह मृदा नदी घाटी के निचले क्षेत्रों में बहुत ही उपजाऊ होती है। इस मृदा का विस्तार जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश राज्यों में पाया जाता है। मृदा अपरदन, मृदा अपरदन तो सबसे पहले हम जाने मृदा अपरदन होता क्या है। तो मृदा अपरदन मृदा का कटाव या बहाव की प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, मृदा अपरदन कहते हैं। जैसे मान लीजिए नदियां अपने साथ मिट्टी को काट कर बहा ले गई, या पवन द्वारा मिट्टी की कणों को उड़ा लिया जाता है, काट कर उड़ा लिया जाता है, उसी प्रक्रिया को ही हम मृदा अपरदन कहते हैं। अब मृदा अपरदन जल से भी होता है, पवन से होता है, अति पशुचारण से होता है, वनों की लगातार खटा कटाई से होता है, खनन से होता है। ठीक, तो मृदा अपरदन मृदा के कटाव एवं उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहते हैं। मृदा अपरदन के कारण, मृदा अपरदन के कारक हैं, कारक अति पशुचारण, यानी अधिक पशुचारण से भी क्या होती है, मृदा अपरदन होता है। यानी पशुओं के पैरों से मिट्टियां क्या हो जाती है, कट जाती हैं, और जब मिट्टियां कट जाती हैं तो पानी के साथ जब बारिश होता है या बाढ़ आती है तो क्या होती है, बह जाती हैं। ठीक, अगला है वनों की कटाई, यानी लगातार कटाई से, वनों की लगातार कटाई होने से भी क्या होती है, मिट्टियां कमज़ोर हो जाती हैं, जिससे भी वो भी मिट्टियां कमज़ोर होती हैं, कमज़ोर होने के कारण वो भी बह जाती हैं। ठीक, जैसे हम वृक्ष है, वृक्ष लगा होता है, पौधा लगा है, वन लगे हुए हैं, तो मिट्टियों के क्या किए हैं, जकड़े हुए होते हैं, अपने जड़ों के द्वारा बांधे होते हैं। जब ये वृक्ष कट जाते हैं तो क्या, जब कटाई हो जाती है तो वृक्ष निकल जाता है, तो मिट्टियां कमज़ोर हो जाती हैं और बारिश या बाढ़ आने पर मिट्टियां बह जाती हैं। खनन के द्वारा, खनन के द्वारा खुदाई करते हैं, उससे भी मृदा अपरदन होता है। वायु के द्वारा जब रेतीली स्थानों पर तेज हवाएं चलती हैं तो मृदा के कण अपने साथ मृदा के वायु द्वारा मृदा के कण उड़ जाते हैं, उससे भी क्या होती है, मृदा अपरदन होता है। नदियों में बाढ़ आने से, जब नदियों में बाढ़ आती है उससे भी जो मृदा होते हैं कट जाते हैं, कट कर अपने साथ बहा ले जाते हैं, उससे भी मृदा अपरदन होता है। मृदा अपरदन रोकने के उपाय, सीढ़ीदार कृषि करके, यानी जो ढलान भूमि है उस पर क्या करें हम, यानी ढलान भूमियों पर हम क्या करें, स्टेप, यानी मान लीजिए भूमि है इस पर हम क्या करें, सीढ़ीदार कृषि करें। यहाँ मान लीजिए एक खेत बना दिए, फिर यहाँ पर एक ऊंचा मेड़ बना के इस तरह से सीढ़ीदार हम कृषि करने से, सीढ़ीदार कृषि करने से हम मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। जैसे हमारा बरखा का पानी, वर्षा का पानी होगा, आएगा, यहाँ ऊंचा मेड़ा है तो यहाँ रुक जाएगा, कुछ वर्षा का पानी यहाँ रुक गया, कुछ वर्षा का पानी, यानी सीढ़ीदार कृषि करके, यानी ढलानी क्षेत्रों में हम सीढ़ीदार कृषि करके हम मृदा अपरदन रोक सकते हैं। वृक्षारोपण करके, यानी हम क्या करें, खेत के किनारे किनारे, यानी जो हमारा खेत है, फील्ड एरिया है, इसके किनारे किनारे हम वृक्ष या झाड़ियाँ लगा दें, तब भी हमारा क्या हो जाएगा, झाड़ियाँ हो जाए, मृदा को जकड़ लेगा, जिससे हमारी मृदा बह नहीं पाएगा, कट नहीं पाएगी। खेतों में ऊंचे मेड़े निर्माण करके, यानी जो हमारा खेत है उसमें क्या करें, हम ऊंचे ऊंचे मेड़ बना दें, यानी ऊंचा ऊंचा मेड़ बना देंगे, जिससे हमारे खेत की मृदा नहीं कटती है। पशु चराई नियंत्रण करके, यानी जो पशुओं का चराई है उस पर नियंत्रण करके मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। समुचित जुताई करके, ठीक, इसमें समुचित जुताई करके जो हम क्या होता है, खेत हमारा है, इसमें हम क्या करेंगे, बीच से जुताई करते जाएंगे। बीच से जुताई करेंगे तो जो हमारा नालियाँ होती हैं वो पट जाती हैं, और जिससे पट जाने के कारण मृदा का पानी जो है, मान लीजिए यहाँ जब बारिश हुआ यहीं रुक जाएंगी, उसके बहाव लगातार नहीं हो पाएगा, जिससे मिट्टी हमारी नहीं कट पाती है। ये समुचित सिंचाई करके भी हम मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। ठीक, तो इसी तरह हमारा एक चैप्टर कंप्लीट हुआ। तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।